सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए।
Hello and welcome to Loveneesh sir ki class. ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet है। worksheet नंबर तीन, जो कि कक्षा सातवीं के विद्यार्थियों के लिए ही है। यह ली गई है गणित विषय से। और इस बार भी हम इस worksheet में जानेंगे आंकड़ों का संगठन, यानी पिछली दो worksheet में भी हमने इन्हीं के बारे में जाना था, लेकिन आज हम इससे थोड़ा सा और आगे जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। अब तक हमने जाना आंकड़े क्या हैं तथा किसी विशेष जानकारी के लिए आंकड़े क्यों इकट्ठा करते हैं। आंकड़ों द्वारा उचित ढंग से जानकारी प्राप्त करने के लिए उन्हें व्यवस्थित या फिर संगठित करना आवश्यक है। तो आइए जानें आंकड़ों का संगठन। तो देखा आपने, पिछली जो दो worksheet थी उसमें हमने यही जाना था कि आंकड़े होते क्या हैं, और आंकड़े तो हम किसी भी जानकारी के लिए एकत्रित कर सकते हैं, जैसे पिछली worksheet में सीखा था, लेकिन आमतौर पर किसी विशेष जानकारी के लिए ही आंकड़ों को इकट्ठा किया जाता है। लेकिन जब हम आंकड़ों को इकट्ठा करेंगे तो हमारे सामने सवाल है कि आंकड़ों को इकट्ठा कैसे करें, उनका संगठन हम कैसे करें। तो चलिए शुरू करते हैं। कक्षा सातवीं की अध्यापिका जानना चाहती थी कि उनकी कक्षा के कितने विद्यार्थी व्हाट्सएप ग्रुप पर कार्यपत्रक हल करके भेज रहे हैं। जैसे कि हो सकता है आपके अध्यापक भी ये जानना चाहते हो, क्योंकि उन, इसके लिए उन्हें सप्ताह के हर दिन कार्यपत्रक भेजने वाले विद्यार्थियों की संख्या उन्होंने इस प्रकार लिखी। और ऐसा इसलिए करना पड़ता है क्योंकि हर सप्ताह हमें आगे अपने विभाग को ये रिपोर्ट देनी होती है कि कितने बच्चे रोज जो है अपनी worksheet करके भेजते हैं। तो उन्होंने इस तरह से उनकी संख्या लिखी, जितने बच्चे जो कि रोज अपनी worksheet करके भेजते थे 33, फिर 35, 46, 29, 29, 46, 32 और 38। और फिर ये जानने के लिए कि किस दिन कितने विद्यार्थियों ने कार्यपत्रक पूरा किया, कुछ इस तरह आंकड़ों को संगठित किया गया। कार्यपत्रक का मतलब worksheet. तो उन्होंने ये इस तरह से अपनी एक टेबल बनाई और उसमें पहले तो दिन के नाम लिख दिए, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, वीरवार, शुक्रवार, शनिवार और रविवार। और इस इस तरह से उन्होंने संख्या लिख दी कि सोमवार को 33 बच्चों ने भेजी, मंगलवार को 35 बच्चों ने, बुधवार को 46, फिर 29, 46, 32 और 38।
फिर उन्होंने देखा कि अध्यापिका को पूरे सप्ताह में प्राप्त होने वाले औसत कार्यपत्रकों की संख्या को विभाग को भेजना था, जैसे कि भेजना ही होता है, आपके भी टीचर्स को भी भेजना होता है। इसलिए अध्यापिका ने पूरे सप्ताह के कार्यपत्रक को जोड़ा और सात हिस्सों में बांट दिया। इस औसत आंकड़े को हम माध्य कहते हैं। ध्यान से समझेगा, हम माध्य कहते हैं, यानी क्या किया उन्होंने कि ये जो सातों दिन के आंकड़े थे इनको जोड़ा और सात भागों में, सात हिस्सों में बांट दिया, यानी ये निकल के आया औसत। औसत जिसे हम माध्य भी कहते हैं, यानी कि हम ये कहते हैं कि लगभग इतने बच्चों ने रोज worksheet करके भेजी, जो भी वो उत्तर आया, और जो भी उत्तर आता है उसे हम औसत या फिर माध्य कहते हैं। तो माध्य निकाला कैसे इन्होंने? आंकड़ों का योग योग और भाग देंगे हम उसको आंकड़ों की संख्या से, यानी जितने ये सोमवार, मंगलवार, बुधवार को जितने भी आंकड़े लिखे हुए हैं, संख्याएँ लिखी है, इन सबको पहले जोड़ना है। और कितने दिन की लिखी हुई है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो सात से हम उसको भाग कर देंगे, यानी आंकड़ों के संख्याओं के योग को आंकड़ों की संख्या से भाग देने पर हमें माध्य या फिर औसत प्राप्त होता है। देखिए यहाँ पर करके भी दिखा रखा है कि तैंतीस जमा पैंतीस जमा छियालीस जमा उनतीस जमा छियालीस जमा बत्तीस जमा अड़तीस, और ये आंकड़े हमें ऊपर से मिले हैं। फिर कितने दिन के लिए, जैसे अभी मैंने बताया काउंट कर लो, सात दिन के लिए, तो इन सब के जोड़ को सात से भाग करने पर इनका जोड़ आया दो सौ उनसठ और सात से भाग करने पर उत्तर आया सैंतीस। यानी हम ये कह सकते हैं कि लगभग रोज सैंतीस बच्चे अपनी worksheet करके भेजते हैं। तो चलिए, ये समझ में आया आपको, अभी हम आगे भी इसकी प्रैक्टिस करेंगे। अब अगर अध्यापिका यह जानना चाहती हैं कि वह अगले सप्ताह के लिए अधिक से अधिक कितनी फोटोकॉपी कराएँ कि लगभग सभी विद्यार्थियों को कार्यपत्रक मिल सके, तो वह छियालीस होगा। अभी मैं इसको बताता हूँ। देखिए, आपके स्कूलों में तो शायद ऐसा नहीं होता होगा, क्योंकि मैं जानता हूँ कि ज़्यादातर बच्चों के पास व्हाट्सएप है। जिनके पास व्हाट्सएप नहीं होता तो उनके लिए भी हमारी सरकार ने सुविधा की है, हमारे शिक्षा निदेशालय ने सुविधा ये की है कि उन्हें हार्ड कॉपी में यानी प्रिंट आउट मिल जाते हैं उन्हीं worksheet के। तो अध्यापिका भी यही जानना चाहती थी कि भाई वो अगले सप्ताह के लिए कितने फोटोकॉपी कराए कि सबको worksheet मिल जाए, तो वो छियालीस उन्होंने सोचा। अब ये छियालीस कैसे आया? क्योंकि सबसे अधिक बार आने वाला आंकड़ा या संख्या छियालीस है और यह बहुलक कहलाता है। क्या कहलाता है? बहुलक। यानी अगर आप ऊपर देखेंगे, ध्यान से देखेंगे तो, तो आप देखिए कि इसमें छियालीस कितनी बार आ रहा है, छियालीस दो बार आ रहा है और बाकी संख्याएँ एक एक बार आ रही हैं। तो इसलिए जो संख्या सबसे ज्यादा बार आती है आंकड़ों में उसको हम बहुलक कहते हैं। क्या कहते हैं? बहुलक कहते हैं।
फिर हम बात करते हैं कि यह जानना हो कि कौन से तीन दिन 35 से कम और कौन से तीन दिन 35 से अधिक विद्यार्थियों ने कार्यपत्रक लौटाए, तो उसके लिए आंकड़ों को बढ़ते या घटते क्रम में पहले हम लिखेंगे और जो आंकड़ा बीच में आता है उसे हम माध्यक कहते हैं। क्या कहते हैं? माध्यक। यदि आंकड़ों की संख्या हो सम तो बीच के दोनों आंकड़ों का औसत माध्यक कहलाता है। देखिए क्या क्या मतलब है इसका कि जैसे अगर हमें ऊपर वाली सारणी में ये देखना है कि कौन सी संख्या बीच में आ रही है, यानी हमें ये देखना है कि कौन से तीन दिन तो 35 से कम बच्चों ने हमें कार्यपत्रक लौटाए और कौन से तीन दिन 35 से ज़्यादा वक्त बच्चों ने हमें ये कार्यपत्रक लौटाए, तो हमें माध्यक निकालना होता है। माध्यक कैसे निकालते हैं? जितनी भी संख्याएँ दे रखी होती हैं तो जो उसके बीच की संख्या, तो इसमें एक बहुत बड़ा फायदा है कि यदि जो है एक एक संख्या दे रखी हो तब तो कोई बात नहीं, तीन दे रखी हैं, पाँच दे रखी हैं, सात दे रखी हैं, तो इसमें तो जो बीच का नंबर होता है वो बहुत आसानी से निकाला आता है, क्योंकि तीन इधर के, अगर जैसे सात दे रखा है तो तीन लेफ्ट साइड, तीन राइट साइड, तो बीच की जो चौथे नंबर की संख्या है वो माध्यक कहलाएगा। लेकिन जब सम संख्याएँ होती हैं, जैसे दो संख्याओं के में देखना हो, में चार में देखना हो, छः में देखना हो, आठ में देखना हो, तो हमें क्या करना पड़ता है, जो बीच की संख्या होती है वो दोनों संख्याओं को जोड़कर उनका औसत निकाल लेते हैं। तो अभी हम आपको करके भी दिखाएँगे, एक एक प्रश्न में आपको ये जो यहाँ पर दे रखा है वो करके दिखाऊँगा और आप इसी तरीके के अपनी कॉपी में अभ्यास करेंगे ताकि आपको वो बहुत अच्छे से समझ में आ जाए। तो चलिए अब चलते हैं अभ्यास की ओर। तो यहाँ पर जो पहला प्रश्न है वो है कि बताइए कि निम्नलिखित कथन सत्य है अथवा असत्य। तो अब जरा ध्यान से ऊपर के आंकड़ों को देख के जब हम बताएँगे, बहुलक आंकड़ों में से सदैव एक संख्या होता है। तो अभी आप देखो कि जो बहुलक है वो आपके आंकड़ों में ही आ रहा है ना, वही वाली संख्या जो ऊपर टेबल लिखी है, जैसे छियालीस है बहुलक, तो छियालीस टेबल में आता है ना, यस। तो इसका मतलब ये कथन क्या है, सत्य है। ठीक है, फिर इसके बाद हम चलते हैं दूसरे कथन की ओर, वो है माध्य दिए गए आंकड़ों में से एक संख्या होती है। अब देखिए जो माध्य निकाला है यहाँ पर सैंतीस, क्या ये सैंतीस संख्या ऊपर जो टेबल में लिखी गई थी? नहीं। तो ये हमारा उत्तर हुआ असत्य। क्या हुआ? असत्य, क्योंकि माध्य जो होता है वो कभी भी हमारे आंकड़ों में शामिल नहीं होता। फिर माध्यक जो है वो आंकड़ों में से सदैव एक संख्या होता है, जो माध्यक अभी हमने बात की, यस, जब हम सारी संख्याओं को या तो बढ़ते क्रम में लिखेंगे या घटते क्रम में लिखेंगे, तो इसका मतलब संख्या तो वही है, और जो चाहे बीच की संख्या हो चाहे जैसे दोनों संख्याएँ हो, तो क्या होता है, माध्यक आंकड़ों में से ही एक संख्या होता है। तो ये है सत्य।
अब आपको समझ में आया? अब हम चलते हैं अपने दूसरे प्रश्न की ओर। ये प्रश्न पहले मैं आपको करके दिखाऊँगा, फिर आप इसी तरीके के प्रश्न अपने अभ्यास के लिए करेंगे। प्रश्न है, कक्षा के एक मूल्यांकन में प्राप्त किए गए निम्नलिखित अंकों को एक सारणीबद्ध रूप में संगठित कीजिए। और ये बहुत सारे अंक यहाँ पे दे रखे हैं, जैसे एक कक्षा में जो है ये टोटल 20 दे रखे हैं, अगर आप काउंट करोगे तो इन्हें, यानी 20 बच्चे थे, सबको इतने इतने अंक मिले हैं, 20 बच्चों को अलग अलग इतने इतने अंक मिले। अब हमें सबसे पहले जो निकालना है वो निकालना है परिसर। आपको याद है मैंने पिछली बार बताया था परिसर क्या होता है? परिसर होता है जो सबसे बड़ी संख्या होती है और जो सबसे छोटी संख्या होती है, उन दोनों को अगर हम माइनस कर दें तो हमारा परिसर निकल आएगा। फिर इनका माध्य भी निकालना है, बहुलक भी निकालना है और माध्यक भी, वो मैं अभी आपको निकालना सिखा रहा हूँ। फिर इसी तरीके के सवाल आप घर पर प्रैक्टिस कीजिएगा। तो देखिए वहाँ जो अंक दे रखे थे उनको मैंने सारणीबद्ध रूप में यानी टेबल की फॉर्म में मैंने लिख दिया, यानी ये तो हो गए अंक, जितने जितने अंक जिस जिस बच्चे को मिले थे मैंने इस तरह से करके लिख दिए। और ये देखिए मैंने उनको पूरा लिख दिया है, देखिए नीचे तक ये मैंने सारे अंक लिख दिए और मैंने फिर नीचे ये भी लिख दिया कि कुल अंक ये 20 हैं। अगर काउंटिंग करोगे तो ये 20 अंक हैं और जब हम इनको जोड़ेंगे तो संख्याओं का योग आएगा 100। आई बात समझ में? तो अब इस तरीके से हम आगे के प्रश्नों का उत्तर देंगे। फिर है, सबसे पहले हमने निकालना है आंकड़ों का परिसर। अगर आप ये जो जितने नंबर अभी हम ऊपर से नीचे तक देख रहे हैं, ये पहले कॉलम में जहाँ अंक लिखा है, इसमें आप देखेंगे तो जो सबसे बड़ी संख्या है वो है 9 और जो सबसे छोटी संख्या है वो है एक। तो हम परिसर कैसे निकालेंगे? 9 में से एक को माइनस कर देंगे। देखिए मैंने भी इस तरह से यहाँ पर किया है, आंकड़ों का परिसर बराबर 9 माइनस एक आठ, तो परिसर आ गया आठ। फिर इसके बाद अब हमने माध्य निकालना है। पीछे हमने माध्य निकालना सिखाया था ना आपको, तो आप अगर ध्यान से करेंगे तो इन संख्याओं का कुल योग है 20 और सॉरी कुल अंक तो ये 20 हैं और इनकी पूरी संख्याओं का योग दो, जो ऊपर से लेकर जो अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ से इनको प्लस करते जाना है, चार जमा छः जमा सात जमा पाँच जमा तीन जमा पाँच जमा चार, पाँच दो छः दो पाँच एक नौ छः पाँच और फिर आठ, चार, छः, सात। और इनको जब हम जमा करेंगे तो इनका जो कुल योग आएगा वो क्या आएगा? वो आएगा सौ। और ये कुल मिलाकर बीस हैं तो माध्य कैसे निकलेगा? सौ यानी संख्याओं का योग बटे में जितने वो अंक हैं, संख्याओं के अंक हैं, वो है बीस। तो सौ बटा बीस जब हमने किया तो उत्तर आया पाँच, तो माध्य हुआ पाँच। फिर इसके बाद हमने जो अगला करना है बहुलक। बहुलक मैंने समझाया था ना कि इन नंबर में जो नंबर सबसे ज़्यादा बार आ रहा है, जब आप काउंट करोगे इन नंबरों में तो आप देखोगे कि पाँच सबसे ज़्यादा बार आ रहा है, तो हमारा बहुलक क्या होगा? पाँच होगा। काउंट करके देखना इन सारे नंबरों में कि पाँच कितनी बार आ रहा है, तो सबको सबसे ज़्यादा बार आ रहा है इसलिए बहुलक हुआ पाँच। और फिर आखिरी में निकालना है माध्यक। अब मैंने आपको बताया था कि अगर संख्याएं सम हों, यानी जैसे बीस है, बीस एक सम संख्या होती है, तो जो इनके पहले तो हमें इनको या तो घटते क्रम में बदलना होगा या बढ़ते क्रम में बदलना होगा। क्या निकालने के लिए? माध्यक निकालने के लिए। तो मैंने इनको बढ़ते क्रम में लिख लिया इन्हीं अंकों को। सबसे पहले आया एक, फिर दो दो वाले, फिर तीन तीन वाले, चार चार, पाँच पाँच वाले, इस तरीके से। और आप देखेंगे तो जो इनके बीच की दो दो संख्या होगी, यानी दसवें और ग्यारहवें नंबर की जो संख्या होगी, उन दोनों को जब हम जोड़ेंगे और दो से भाग कर देंगे तो उत्तर आ जाएगा पाँच। तो माध्यक भी हो गया पाँच। तो ये तो थी आज की worksheet. अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ज़्यादा शेयर कीजिए। मेरे साथ इसी तरह worksheet को समझते रहिए, लेकिन ध्यान और मन लगाकर ज़रूर पढ़ते रहिए। धन्यवाद।